राजस्थान में राजसभा चुनाव की चार सीटों पर हुए चुनाव में सियासत के जादूगर कहे जाने वाले CM अशोगहलोत का जादू चल गया है कॉंग्रेस ने चार सिटों में से तीन पर जीत दर्ज की है जबकि राजसभा चुनाओ के शुरुवाती दोर में पार्टी बिखरी बिखरी नजर आ रही थी तो कैसे चला चुनाओ में अशो गहलोत का जादू देखे रिपोर्ट राजस्थान में राजसभा चुनाओ के नतीजे देख कर भारतिय जनता पार्टी हैरान रह गई है क्योंकि चार सिटों पर चुनाओ था जिसमें से तीन सिटों पर कॉंग्रेस के उमिद्वारों ने जीत दर्ज की है तो वहीं एक सीट पर बीजेपी ने जीत दर्ज की है। कॉंग्रेस ने मजबूत रणनीती के साथ मजबूत किले बंदी के साथ बीजेपी को मात दी है। कॉंग्रेस ने चुनाव से दो दिन पहले ही पूरी मजबूती के साथ अपनी पार्टी और समर्थित निर्दलिये विधायकों के साथ ही छोटी पार्टीों के विधायकों की बाड़े बंदी कर दी थी। इसके अलावा गहलोत ने अपनी दमदार सियासी रणनिती से नाराज विधायकों को भी आसानी से मना कर उनको अपने खेमे में ले लिया था। कि ये शुरू से ही स्पष्ट था कि कॉंग्रेस के पास तीन सीटों के लिए जरूरी बहुमत है लेकिन बीजेपी ने एक निर्दलिये को उतार कर खोर्श ट्रेडिंग का प्रियास किया। कि इस जीत से राजस्तान सरकार में उठापटक के कयासों पर अब विराम लगना लगभग तैमाना चा रहा है तो वहीं जीत के बाद अशोक गैलोत ने विधान सभा चुनाव के लिए बीजेपी को कड़ी चुनोती भी दे डाली है। दीबी लाइव की रिपोर्ट। झाली है। झाली है।